अगर आप भी पेट के रोग से परेशान हैं, खट्टी डकार आना, पेट फूलना, जलन होना, कब्ज की शिकायत होना एकदम जड़ से ठीक हो जाएगी। आज मैं आप लोगों के साथ कब्ज का एक ऐसा इलाज लेकर आई हूँ, एक ऐसा आपको उपाय बताने वाली हूँ, जिसके इस्तेमाल से केवल 15 मिनट में ही आपके पेट की सभी समस्याएँ जड़ से खत्म हो जाएँगी। तो चलिए देखते हैं कि हम अपनी एसिडिटी की प्रॉब्लम को, कब्ज की, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम को और पेट के रोगों को हमेशा के लिए खत्म कैसे कर सकते हैं। तो इस होम रेमेडी को प्रिपेयर करने के लिए जो सबसे पहली चीज़ मैंने यहाँ पर इस्तेमाल की है वो है हमारा ऑलिव ऑयल। ऑलिव ऑयल को हम हिंदी में जैतून के तेल के नाम से भी जानते हैं। ऑलिव ऑयल को सेहत के लिए बेहद फायदेमंद माना जाता है। ये एक ऐसा ऑयल है जिसे खाना पकाने से लेकर सुंदरता बढ़ाने तक के लिए इस्तेमाल किया जाता है। ऑलिव ऑयल में vitamin E, vitamin K, iron, omega three fatty acid और एंटीऑक्सीडेंट के गुण भी पाए जाते हैं। इतना ही नहीं, ऑलिव ऑयल में मोनोसैचुरेटेड फैट भी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं और ऑलिव ऑयल के नियमित सेवन से कैंसर जैसी जानलेवा बीमारी के खतरे को भी हम काफी हद तक कम कर सकते हैं। ऑलिव ऑयल को हम पाचन के लिए, एसिडिटी के लिए, कॉन्स्टिपेशन के लिए, बदहजमी के लिए, अपच के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तेल के इस्तेमाल से हार्ट को हेल्दी भी रखा जा सकता है। तो चलिए मैं आपको इसके और फायदों के बारे में बताती हूँ और साथ ही साथ हमें इस नुस्खे को बनाना कैसे है वो भी बताती हूँ। इसे बनाने के लिए यहाँ पर हमें दो चम्मच ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल करना है। ऑलिव ऑयल का इस्तेमाल करने से हमारी इम्यूनिटी भी बढ़ती है। इम्यूनिटी शरीर को कई मौसमी संक्रमण से बचाने में मदद भी कर सकती है। इम्यूनिटी मजबूत होने से जल्दी जल्दी बीमार नहीं पड़ते और जब हमारी इम्यूनिटी अच्छी रहेगी ना, तब हम बड़े-बड़े खतरों को, बड़ी-बड़ी बीमारियों को भी टाल सकते हैं और हर तरीके के फ्लू इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन से भी खुद को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो चम्मच ऑलिव ऑयल लिया है। ऑलिव ऑयल का अगला फायदा है वेट लॉस में बहुत हेल्पफुल होता है। ना ही सिर्फ ये होम रेमेडी हमारे डाइजेशन के लिए, पेट के रोगों के लिए अच्छी है, बल्कि वेट लॉस में भी मदद करने वाली है। जैतून के तेल के इस्तेमाल से, इसके तेल से खाना बनाने से हमारे वजन को भी हम काफी आसानी से कम कर सकते हैं। अगली चीज जो हमें यहाँ पर लेनी है वो है हमारा लेमन। नींबू हमें इस्तेमाल करना है। कितना नींबू लेना है? करीब आधा नींबू। हमें यहाँ पर 10 से 15 बूंद लेमन ड्रॉप्स का यूज करना है। तो हम आधा नींबू को इसमें निचोड़ कर ऐड करने वाले हैं। नींबू खाना भी हमारे हार्ट के लिए बहुत मददगार होता है। नींबू से हमारे दिल की सेहत अच्छी होती है और नींबू में एंटीऑक्सीडेंट्स भी पाए जाते हैं। साथ ही इसमें विटामिन सी भी भरपूर मात्रा में होता है, जो कि हमारे हार्ट को हेल्दी बनाए रखने में मदद करता है। और ऑलिव ऑयल में एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज और विटामिन ई के गुण भी होते हैं, जो कि त्वचा के लिए फायदेमंद होते हैं। इसके तेल को इस्तेमाल करने से अगर आप खाना बनाते समय रोज इस तेल का इस्तेमाल करेंगे ना, तो आपकी स्किन पर बहुत अच्छा निखार आएगा, झुर्रियां आपकी कम हो जाएँगी, रिंकल्स, फाइन लाइंस बिल्कुल हट जाएँगे। तो अब मैंने आधा नींबू कट करा है और आधे नींबू के रस को मैं इस तेल में पूरा निचोड़ने वाली हूँ। आप देख सकते हैं मैंने इसमें डालना शुरू कर दिया है। पूरा लेमन जूस आपको इसमें ऐड करना है। इन दोनों चीज़ों को साथ में यूज़ करने से क्या होगा, हमारे पेट में जितनी भी परेशानियाँ हैं ना, कई बार हमें बार बार खट्टी डकार आती है, पेट फूलने की शिकायत रहती है, पेट में जलन होती है, पेट में मरोड़ उठती है और कब्ज़ की परेशानी हो जाती है। तो ऑलिव ऑयल और लेमन को साथ में इस्तेमाल करने से हमारे कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। आपको इस रेमेडी को लेना कब है? आपको इसे लेना है सुबह के समय लेना है। ब्रेकफास्ट करने से पहले आप इसे ले सकते हैं। आप चाहें तो इसे सुबह खाली पेट भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर अगर आपको लेमन की खटाई सूट नहीं होती है तो उन लोगों के लिए भी मैं आपको एक ऑल्टरनेटिव बताती हूँ। ज़रूरी नहीं है कि आपको इसमें लेमन डालना है, कई लोगों को नींबू की खटाई सहन नहीं होती है, तो ऐसे में आपको सिर्फ एक चम्मच ऑलिव ऑयल को गर्म पानी के साथ मिक्स कर कर पी लेना है। ये हमारा नॉर्मल वाला तेल नहीं है जब हम अपने रिफाइंड ऑयल का यूज़ करते हैं, ये जैतून का तेल है और ये बहुत फायदेमंद होता है। एक चम्मच ऑलिव ऑयल को आप गर्म पानी के साथ अगर पी लेंगे ना तो आप देखेंगे आपके कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम बिल्कुल खत्म हो जाएगी। तो अब हमारी होम रेमेडी बनकर तैयार है। कितने दिन लेना है आपको? सिर्फ आपको इसे तीन दिन इस्तेमाल करना है। तीन दिन लगातार आपको सुबह खाली पेट या तो नींबू के रस के साथ मिलाकर पीना है या फिर आप एक चम्मच ऑलिव ऑयल और एक ग्लास गर्म पानी भी उपयोग कर सकते हैं। और तीन दिन इसे कंटिन्यू करें, सुबह के समय खाली पेट बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अगली बार आपको कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन फिर भी कभी अगर आपको फ्यूचर में कब्ज की परेशानी हो जाए या फिर कभी जंक फूड खाकर एसिडिटी ब्लॉटिंग की प्रॉब्लम लग रही है ना आपको, तो आप इस रेमेडी को ट्राई कर सकते हैं। केवल दो तीन दिन में ही आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। वैसे आपको असर तो पहले दिन से ही दिखना शुरू हो जाएगा। आपका पेट बहुत अच्छे से क्लीन होगा, साफ होगा और चेहरे पर भी बहुत अच्छा निखार आएगा। मुझे थोड़ा सा इसमें ऑयल कम लग रहा था, इसलिए मैं आधा चम्मच ऑयल और डाल रही हूँ। तो करीब दो चम्मच हमने यहाँ पे जैतून का तेल लिया है और आधे नींबू के रस को मैंने इसमें काट कर डाला है। इन दोनों चीज़ों को साथ में लेने से हमें ऑस्टेरियोपोरोसिस में भी बहुत ज़्यादा मदद मिलती है। ऑलिव ऑयल को अपनी डाइट में शामिल करने से हड्डियों के दर्द से राहत भी आप पा सकते हैं, क्योंकि ऑलिव ऑयल में कैल्शियम की भरपूर मात्रा पाई जाती है और ऐसे गुण होते हैं जो कि ऑस्टियोपोरोसिस की समस्या से हमें राहत दिलाने में हेल्प करते हैं। तो अब हमने इन सभी चीज़ों को बहुत अच्छे से आपस में मिक्स कर लिया है, बहुत सारे फ़ायदे बताए हैं मैंने। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ऑलिव ऑयल को लेने से ना हमारी इम्यूनिटी बहुत अच्छी होती है। जैसे अभी सीजनल फ्लू चल रहे थे, हम सभी लोग काफ़ी परेशान थे, तो नियमित रूप से ऑलिव ऑयल का प्रयोग करेंगे ना तो आपकी इम्यूनिटी हमेशा अच्छी रहेगी। छोटी मोटी सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार की परेशानी, कफ की परेशानी, छाती में बलगम जम जाना, ये सभी परेशानियां आपको होंगी ही नहीं। नॉर्मल जो आप तेल यूज़ करते हैं ना, उसकी जगह आप ऑलिव ऑयल में खाने को पकाइए, टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा है। तो आज मैंने आपके साथ ये घरेलू नुस्खा जो शेयर करा है ये बहुत इफेक्टिव है और तुरंत ही हमारे पेट के सभी रोगों की सभी समस्याओं से हमें छुटकारा दिलाने में मदद करेगा।